एक बड़ी खबर आ रही है मैं वो बता दूँ उसके बाद आता हूँ आप लोगों के पास बजट से पहले शेयर बाजार उच्छाल के साथ खुला है और यह अच्छी खबर क्योंकि जनली शेयर बाजार और मार्केट का रिष्टा अच्छा रहा नहीं है पिछले कुछ सालो में बाजार खुलते ही 300 से ज्यादा अंको की बड़त देखने को मिली है और क्योंकि पिछले हफ़ते बाजार में हमने बड़ी गिरावट देखी है उसके बाद अगर बजट के दिन बाजार इतना अप्टिमिस्टिक दिख रहा है तो यह एक अच्छी बात है अच्छा संक लोगों से कैपिटल मार्केट से जुड़े हुए लोगों से उनकी क्या उमीद ने इस बजट से और शेयर बाजार तो आज खुश दिख रहा है सलामी देता वाँ बजट को मैं आ रहा हूँ सर्थ रेकिए गौरव आपको बता दे कि अभी प्री ओपनिंग के आकड़े आया है उसमें पीन सो आंकों से उच्छाल आया है और उपर की तरफ है साथी आपको बता दे कि जब जब बजट आता है सबकी नजरे जो है वो शेयर बजार पर होती है क्योंकि इन्वेस्टर्स की खा सबका एक्स्पेक्टीशन है कि अच्छा होगा कल एकनॉमिक सर्वे में जैसा कि एकनॉमिक अडवाइजर ने बोला कि गवर्नेंट एक्स्पेंडीचर फोकस होना चाहिए दूसरी चीज़ नमें लग और रेगुलेशन इंडिया में हो गया है तो वह चीज है उसको लेके म मार्केट खुला 332 प्लस जो है बीसी ने इसकावल जी ओपनिंग हो चुकी है और अब जरा एक और कमेंट ले लेते हैं सर आपको क्या लग रहा है आज क्या मार्केट जो है वह उच्छाल दिखेगा पिशली बार हमने देखा था गिरावट थी जिस हिसाफ से मार्केट गुरणब आपको बता दे कि अभी तक जितनी बार भी हमने देखा है बजट पेश किया गया है साथ बार में से 4 बार जो अगर हम शेर बजार की बात करें तो हमेशा हमने देखा है कि 4 बार नाराजगी देखिए एक आज बार छोल दें शिवांगी तो किछली बार तो 5% को तो पस निफ्टी गिर गया था और वो कई ना कई फ्लाटी रहता है और इस बीच बैंक निफ्टी बहुत अच्छे लेवल पर है इस पर डेल परसंट के आसपास 400 अंकों से ज्यादा की बड़ोतरी तो क्या बैंक खुश है जल्दी से कमेंट क्या बैंकों को कुछ मिलने वाल किसी भी समस्या को पहले से डिसकाउंट कर लेता है अच्छी या बुरी खबर दोनों को तो मुझे लग रहा है वो जो NPA की खबर थी बजार ने पहले डिसकाउंट कर ली है और अब बजार उमीद कर रहा है कि कैपिलाइजेशन बैंक्स का होगा और बैंकों की माली हालत अ मेरा नंदानी साब भी अगर मैं घलत नहीं हूँ तो मुंबई से मैं जॉइंग कर रहे है अश्वनी क्या सेंस मिल रहा है फेनेंशल कैपिल से बजट को शेर मार्केट तो सलामी देता दिख रहा है लेकिन वहां जमीन पर क्या आपको दिख रहा है डिमांड क्या है जमीन इस पूरी आर्थिक राजधानी की पुखता हो गई है वित मंत्री इस बार बजट टाप से पढ़ने वाली है वो डिजिटल इंडिया जिसकी जलक हम लगातार इस सरकार के मैनिफेस्टो में इस सरकार के कामकाज में देख रहे हैं वित मंत्री इस बार टाबलेट से बजट पढ़ेंगी और ये बजट पूरी पतिकरों से हम बाद maintenance कर रहे थे थे उन्होंने क्योंकि जिससे करोड से किम महावारी पूरी दुनिया और देश्छ पे छाया रहा सब कर वेभार को जाते हैं कि कभना का टिका करंड किया रहा है वो उसका बजट में प्रावधान किया जा है ताकि सबको मुफ्त में कोरोना का टीका करण खास तोर पे जो लोग इसको एफॉर्ट नहीं कर सकते उनके लिए एक तरह का प्रावधान रहे और आसानी से लोगों को टीका करण मिल सके और बजट भी कहीं न कहीं COVID-19 साथी एकोनामिक जिस तरह से स्लोडाउन हो गया कोरोना काल में उसे बढ़ाने के लिए जरूर होगा और उसी पर फोकस जो है लोगों का रहेगा इसी वज़े से मुंबई कर भी यह चाहते हैं कि कोरोना में जिस तरह से बहुत सी नोकरिया गई टिका करन दिया जाए इसके लिए बजट में बकायदक प्रावधान किया जाए बजट एक आवंटी और और अशुनी ये बात जो आप कह रहे हैं ये मुख्यार्तिक सदाकार ने भी सरकार को सुला दिये कल जब मैंने उनसे बात कि नोने कहा कि वैक्सिनेशन केवल लोगों के लिए नहीं है एकॉनमी के लिए भी होगा